आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह windows ten में search box के ज़रिए किस तरह Windows memory diagnostic tool किस तरह से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा search box, यहाँ पर आपको टाइप करना है Windows memory diagnostic. मैंने यहाँ टाइप किया Windows memory diagnostic और यहाँ पर आप देख सकते हैं दिखाई दे रहा है Windows memory diagnostic. तो आपको इस पर जो है क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। यहाँ पर पहले ऊपर दिख रहा है आपको restart now and check for problems, दूसरा ऑप्शन है check for problems the next time I start my computer. तो मुझे अभी ही चेक करना है तो मैं रीस्टार्ट now पर क्लिक करूँगा। मुझे अभी ही प्रॉब्लम चेक करना है। अगर आप चाहते हैं कि नेक्स्ट टाइम आप कंप्यूटर ओपन करें तो तब चेक हो, तो आप दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं पहला ही ऑप्शन सिलेक्ट कर देता हूँ याला। तो आपका लैपटॉप रीस्टार्ट होगा, आपको वेट करना पड़ेगा कुछ मिनट, कोई भी बटन आपको नहीं दबाना है, आपको सिर्फ वेट करना है। तो Windows memory diagnostic tool, Windows is checking for memory problems, memory problems check हो रही है। This might take several minutes. Running test pass one of two. तो दो रनिंग टेस्ट है जिसमें से एक शुरू है, दस परसेंट कंप्लीट हो गया। Overall test five percent complete. Status यहाँ पर दिखाई देगा। तो no problems have been detected yet, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी है। और ये सब होने के बाद आपका लैपटॉप फिर से रीस्टार्ट होगा ऑटोमेटिक। तो आपको कुछ मिनट वेट करना पड़ेगा। जैसे भी आप देख सकते हैं कि बाईस परसेंट हो गया है और यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम्स आएंगी यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। जैसे अभी स्टेटस दिखा रहा है no problems have been detected yet, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम भी डिटेक्ट नहीं हुई है।
तो मैं वेट करता हूँ कुछ मिनट। चौंतीस परसेंट हो गए अब। यहाँ नीचे ऑप्शन है एफ वन ऑप्शन है यहाँ पर, और एग्जिट के लिए ई एस सी इसके बटन आप दबा सकते हैं। तो मुझे कुछ नहीं करना है, मैं सिर्फ वेट करता हूँ। यहाँ पर स्टेटस देखना है मुझे क्या प्रॉब्लम इसमें डिटेक्ट होता है। इक्यावन परसेंट कंप्लीट हो गया है, अभी तिहत्तर परसेंट कंप्लीट हुआ और ओवरऑल स्टेटस सैंतीस परसेंट कंप्लीट हुआ। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर कि running test one of two ninety eight percent complete हो गया और overall test status forty nine percent. तो रनिंग टेस्ट अब जो है टू ऑफ टू शुरू हुआ है, फर्स्ट कंप्लीट हो गया, दूसरा टेस्ट स्टार्ट हुआ है अब, और no problems have been detected yet. Running test pass two of two forty eight percent complete हुआ, overall test seventy four percent complete हुआ। Status no problems have been detected yet. आपको वेट करना है, कोई बटन नहीं दबाना है अभी। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर छियानवे परसेंट कंप्लीट हुआ रनिंग टेस्ट और ओवरऑल टेस्ट जो है निन्यानवे परसेंट कंप्लीट हो गया है। तो दोनों भी अब देख सकते हैं आप कि रीस्टार्ट हो रहा है हमारा लैपटॉप।